Lord Lytton. ठीक है जी, लॉर्ड लिटन के बारे में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं और इनका टाइम पीरियड आप याद रखिएगा 1876 से लेके 1880 तक का जो है इनका टाइम पीरियड रहा है। और लिटन को हम लोग कैसे याद करेंगे? लिटन को हम याद करेंगे लिप्टन ग्रीन टी से। ठीक है जी, लिप्टन ग्रीन टी आपने जो है वो यूज़ की होगी, नहीं तो सुना होगा, नहीं तो ऐड तो ज़रूर देखी होगी उसके बारे में। आपने ग्रीन टी को इमेजिन करना है। हमारे सारे के सारे जो काम हैं लिटन के ना, वो ग्रीन टी के इर्द गिर्द ही घूमेंगे। तो आप लिटन से याद रह जाएगा ना, लिप्टन बहुत कॉमन सी चीज़ है। तो ग्रीन टी आप याद रखिए ना। तो सबसे पहले थोड़ा सा ग्रीन टी के बारे में जानते हैं ना, तो आपके पॉइंट सारे क्लियर हो जाएंगे वहाँ से। ग्रीन टी कैसे बनती है? ग्रीन टी देखो, आपने ये मग लिया, इसमें आपने वो सैशे डाल दिया ग्रीन टी का, ठीक है जी, चाय पत्ती वाला वो जो पाउच होता है वो आपने डाल दिया और ऊपर से आपने गर्म पानी डाल दिया और बस ग्रीन टी तैयार। ठीक है जी। तो और जो हम नॉर्मल चाय बनाते हैं तो उसमें तो थोड़ा लंबा प्रोसीजर होता है। ये फ्राई पैन लिया, फिर उसमें पानी डाला, फिर चाय पत्ती डालेंगे, फिर चीनी डालेंगे और फिर अदरक जो भी आपको डालना है, दूध डाल दो उसमें, है ना। तो इस इस दोनों में डिफरेंस क्या हुआ? एक तो इसमें टाइम कम लगा, ठीक है जी, टाइम जो है वो रिड्यूस हो गया। ऊपर से ये थोड़ी उल्टी प्रोसेस नहीं होगी, हम पहले पानी डालते फिर पत्ती डालते हैं। यहाँ पे क्या हो रहा है कि पहले चाय पत्ती डाल दी फिर पानी डाला जा रहा है और चाय बन गई। इतना सीरियसली भी नहीं आपने ये प्रोसेस को लेना ना, हमको याद करना है इन पॉइंट से, इसलिए हमने कुछ इस तरह से इसको याद किया है। तो यही पॉइंट्स हम लोग देखते हैं, ठीक है जी। तो ये जो प्रोसीजर है ये आपको रिवर्स प्रोसीजर मिलेगा, ठीक है। तो उल्टा, तो वाइसरॉय ऑफ रिवर्स करेक्टर, ठीक है जी, वाइसरॉय ऑफ रिवर्स करेक्टर किसे कहा जाता है? लिटन को ही कहा जाता है, ठीक है। रिवर्स का मतलब क्या हुआ? उल्टा। अभी तक जो भी वाइसरॉयज आ रहे थे, जैसे को भी वो काम कर रहे थे ना, तो वो अच्छे से काम कर रहे थे। लिटन ने आके उल्टे सीधे ही काम किए। अभी आप देखोगे उटपटांग काम किए इसने आके, ठीक है। तो viceroy ऑफ रिवर्स करेक्टर, तो आपको रिवर्स यहाँ से याद रह जाएगा कि वो चाय बनाने का तरीका थोड़ा उल्टा तरीका था, इसलिए हमने वो चीज़ पढ़ी थी। और ये जो है अब उल, उल्टे तरीके से गलत फलत ये काम करेगा तो ये फेमस भी कहाँ होगा, ठीक है जी। तो ये है most infamous, most infamous viceroy. तो मोस्ट इनफेमस वाइसरॉय कौन आपको मिलेंगे? लॉर्ड लिटन जो है आपको मोस्ट इनफेमस वाइसरॉय मिलेंगे, ठीक है जी। तो आपने याद रखना है क्योंकि ये उल्टा ही बंदा था, इसीलिए जो है वो इनकी रेपुटेशन कुछ अच्छी थी नहीं, ऐसे को आप याद रख लेना। उसके बाद क्या होता है कि जो ये ग्रीन टी है, ये ग्रीन टी बन के तैयार हो चुकी है, इसको टाइम से पिया नहीं तो ग्रीन टी जो है वो ठंडी हो गई। ठंडी हो गई चाहे तो उसको गर्म करने के लिए आप कहाँ रखोगे? अवन में रखते हैं हम लोग, ठीक है जी। तो देखिए ओवन मैरेडिथ, ओवन मैरिडिथ जो है ये किसका पेन नेम था? तो ओवन मैरिडिथ जो है वो पेन नेम था किसका? लिटन का। पेन नेम क्या होता है? जैसे जो लोग पोइट्री करते हैं तो होता है ना कि अलग अलग नाम रखते हैं, गुलजार और कविराज और पता नहीं क्या क्या है ना साथ साथ में, तो वैसे ही आपने याद रखना है पेन नेम, ठीक है जी। तो ओवन मैरेडिथ जो है वो किसका पेन नेम था, आपको कैसे याद रहेगा? ओवन में आपने क्या गर्म किया था? चाय गर्म की थी ना, तो ग्रीन टी, तो लिटन वहां से याद रह जाएगा आपको। तो ये पॉइंट भी आपने याद रखना है। उसके बाद क्या हुआ था, चाय बनाने में जो है वो कम टाइम लगा था, है ना, ड्यूरेशन जो है वो कम कर दी थी, तो ड्यूरेशन कम आपने भी याद रखना है, ड्यूरेशन जो है वो कम कर दी गई है। अभी तक जो है सिविल सर्विस की, ठीक है जी, सिविल सर्विस में जो एग्जामिनेशन देने की जो एज है वो 21 साल हुआ करती थी, ठीक है, पेपर देने की, की जो एज है ना वो 21 साल हुआ करती थी। लिटन ने क्या किया, 21 से एज को घटा दिया और 19 साल कर दिया कि अब से 19 साल के जो लोग हैं वो भी पेपर को दे सकते हैं। तो एज का क्राइटेरिया इन्होंने रिड्यूस कर दिया, ठीक है जी, तो टाइम पीरियड को जो है वो कम कर दिया यहाँ पे। तो ये आपने याद रख लेना यहाँ से किसके टाइम पीरियड पे ऐसा होता है, लिटन के टाइम पीरियड पे ही जो है ये काम हमको मिलेगा। और देखिए किचन में काम कर रहे हैं ना, ग्रीन टी बना रहा है, कौन बना रहा है ग्रीन टी? मम्मी बनाते हैं ग्रीन टी। तो देखिए मतलब मम्मी लोग जो है घर पे एक साइड चाय बना रहे हैं, एक साइड खाना बना रहे हैं, एक साइड बच्चों की कपड़ों में प्रेस करेंगे, प्रेस करके दो हम लेट हो रहे हैं। तो आप खुद देखो कि एक जो मदर हैं वो इतना काम करते हैं जैसे कि उनके पास सात आठ हाथ हैं, है ना। तो लिटन के ही टाइम पीरियड पे क्या आता है, आर्म्स एक्ट आएगा, ठीक है जी, आर्म्स एक्ट आता है 1878 में, और आएगा vernacular, vernacular press act, vernacular press act भी 1878 का ही एक्ट है, ठीक है जी। हमने क्या पढ़ा था कि जो भुजाएं हैं, सात आठ भुजाएं, इस तरह से आप इमेजिन कर सकते हो मम्मी को, ठीक है, बहुत सारे काम वो कर रहे हैं, तो सात आठ भुजाएं मतलब कि 78। हमको हल्का सा हिंट चाहिए, आपको बस हिंट पकड़ना है। 1878 में जो है ये एक्ट आया था, आर्म्स एक्ट, ठीक है जी, भुजाएं ऐसे काम कर रहे हैं, बाजुओं से काम करेंगे ना, ये काम भी वो काम भी बहुत सारे। तो आर्म्स एक्ट जो है वो किसके टाइम पे आया था, लिटन के ही टाइम पे आया था। तो चाय बना रहे थे और क्या कर रहे साथ में, है ना, प्रेस भी कर रहे थे, तो प्रेस एक्ट, ये देखिए वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट भी इन्हीं के ही टाइम पे आता है 1878 में, है ना। हुआ क्या था वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट में, आर्म्स एक्ट में, ये हम अलग से पढ़ेंगे, एक्ट्स को हम लोग एक अलग वीडियो में कवर करेंगे सारा ही। तो आप तब तक इतना याद रखना कि कब आया था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं आपके पास, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जाता है ये क्वेश्चन कि आ, जैसे आर्म्स एक्ट है, मान लीजिए आर्म्स एक्ट कौन से ईयर में आया था, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है जी, साल पूछते हैं आपसे, 78 याद रखना है आपको, 7-8, ठीक है। या फिर आर्म्स एक्ट किस वॉइसरॉय के टाइम पे आया था, तो वॉइसरॉय हो जाएंगे यहाँ पे लिटन आपके पास, तो लिप्टन ग्रीन टी आर्म्स बाजुएं काम कर रहे थे, कुछ ऐसी स्टोरी आपके माइंड में आएगी वहाँ पे फिर। तो दो तरह से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है जी, दो तरह से आपको इनको याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जी। तो ये जो ग्रीन टी है, है ना, ग्रीन टी हम लोग कहाँ रखेंगे, ऐसे सामने थोड़ा भी रख देंगे, ऐसे छुपा के रखनी है ग्रीन टी, इतनी महंगी चाय है, ठीक है, हम लोग इसको छुपा के रखेंगे। तो ग्रीन टी की जो सैशे है वो कहाँ रखे हैं हमने, ग्रीन टी कहाँ रखी है, वो रखी है अभी हमने एक अटैची में, ठीक है जी। अटैची समझ पा रहे हैं आप, एक अटैची में जो है हमने बंद करके रखा है कि ग्रीन टी को रख दो जी ऊपर साइड में बिल्कुल अलग से, कोई स्पेशल गेस्ट आएंगे कभी, स्पेशल मेहमान आएंगे ना, तब हम निकालेंगे ग्रीन टी, तब हम उनको ग्रीन टी पिलाएंगे, ऐसा ही होता है, ठीक है। तो फिर क्या हुआ कि जो ग्रीन टी है उसको अटैची में रखा गया है, तो आपने अभी अटैची याद रखनी है, ठीक है, अटैची आप याद रखिए। तो क्या होता है, लिटन के टाइम पीरियड पे ही जो है एक फेमाइन कमीशन बैठेगा, ठीक है जी, एक फेमाइन कमीशन इनके टाइम पे अपॉइंट किया गया था और उसके अध्यक्ष कौन थे, वो थे स्ट्रेची, ठीक है जी। वो कौन आपको मिलेंगे, स्ट्रेची जो है आपको वो अध्यक्ष मिलेंगे। तो स्ट्रेची से जो है आप अटैची को रिलेट कर सकते हैं, मतलब अटैची से आपको रिलेट करना है स्ट्रेची को, ठीक है। क्वेश्चन क्या आपसे पूछेगा कि स्ट्रेची की अध्यक्षता में जो है फेमाइन कमीशन किस वॉइस रॉय के टाइम पीरियड पे बना था, ऐसे कोई क्वेश्चन पूछेंगे आपसे, ठीक है। तो स्ट्रेची, अटैची, अटैची में क्या रखा था, अब आप सारे वॉइस रॉय को तोड़ मरोड़ सकते हैं ना यहाँ पे, तो अटैची में तो हमने वो लिप्टन ग्रीन टी रखी थी, ऐसे को आपको याद आएगा, तो आपको लिटन यहाँ से याद आ जाएगा खुद ही, ठीक है। तो स्ट्रेची कमीशन जो है वो किसके टाइम पीरियड पे बनता है, वो बनता है लिटन के टाइम पीरियड पे। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको मिलेगा, है ना, सारे ही कमीशंस इंपॉर्टेंट है, तो हमको कुछ ना कुछ ऐसे को इनको रिलेट करना पड़ेगा। तो बस ये चीज़ हो जाएगी यहाँ से। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लिटन के ही टाइम पीरियड पे क्या लगता है, दिल्ली दरबार 1877 का, ठीक है जी। दिल्ली दरबार जो है वो किसके टाइम पीरियड पे लगा था, तो दिल्ली दरबार जो है ये लगता है लॉर्ड लिटन के टाइम पीरियड पे 1877 में। हुआ क्या था कि जो क्वीन विक्टोरिया हैं उनको भारत की साम्राज्ञी घोषित किया गया था और उनको केसरे हिंद का टाइटल दिया गया था, ठीक है जी। तो 1877 में दिल्ली दरबार ऑर्गेनाइज किया था। क्वेश्चन आपसे पूछते हैं कि 1877 का जो दिल्ली दरबार है वो किसके टाइम पीरियड पे लगा है, ठीक है। अब अगर तो आपको ये टाइम पीरियड याद है 76 से 80 का, तो तो क्लियर हो जाएगा कि 77 में लगा है तो फिर वो लिटन के टाइम पीरियड पे ही लगा होगा। बट अगर आपको याद नहीं रह रहा है तो आप जो है इसको याद कर सकते हैं कि ऐसे दिल्ली दरबार लगाया है, बहुत बड़ा दरबार लगाया है। अब किसी को आप घर पे बुलाते हो तो चाय पानी तो पूछोगे ही, है ना, कि लो भाई चाय पियो आप। तो आप कौन सी चाय पिला रहे हैं जो अटैची में छुपा के रखी है आपने, ठीक है। तो अटैची से अभी आपने वो सैशे निकाले, ग्रीन टी बनाई और लो जी दरबार में सब लोग बैठ के ग्रीन टी पी रहे हैं, ठीक है जी। तो ग्रीन टी से लिप्टन टी से आपको जो है वो लिटन याद रह जाएगा। तो इस तरह से दरबार में बैठ के सब लोग चाय पी रहे हैं और डिस्कशन चल रही है जो भी चलानी है। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि 1877 का दिल्ली दरबार किसके टाइम पे लगा था, ठीक है। एक तो ऐसे पूछेंगे, या आपसे पूछते हैं कि पहला दिल्ली दरबार जो है वो किसके समय काल पे लगता है, तो लिटन के टाइम पीरियड पे कब लगा था, 77 में लगा था, या विक्टोरिया को केसरी हिंद का टाइटल कब दिया गया था, ऐसे को आपसे पूछा जाता है। तो बस सिंपल से तो पॉइंट्स हैं, ठीक है, सिंपल ही पॉइंट हैं। आप इसको एक दो बार पढ़ना, ठीक है। चाय बनाते बनाते कब पढ़ना है आपने, चाय बनाते बनाते रिवाइज करना है, ऐसे नहीं पढ़ना। चाय बनाओगे आपको सारे पॉइंट्स दिमाग में आते रहेंगे, आते रहेंगे। तो चीज़ों को आप अपनी डेली एक्टिविटीज से आप रिलेट करो, कहीं ना कहीं वही चीज़ें आपके माइंड में परमानेंट बैठती है। वरना हिस्ट्री में क्या होता है ना कि एक बार आपने पढ़ लिया, चीज़ों को रट लिया, ठीक है, पर अब भूल जाओगे, लॉन्ग लास्टिंग वो याद रहेगी नहीं। तो जब आप चीज़ों को अपने डेली एक्टिविटी से, अपने रूटीन से आप रिलेट करोगे ना, तो आपको फिर रटने की ज़रूरत नहीं है। आपको कभी वो ऑप्शन देख के या हिंट देख के आपको वो याद आ जाएगा, ऑटोमेटिकली याद आएगा, है ना। तो लिटन से लिप्टन ग्रीन टी और ग्रीन टी, ठीक है, टाइम भी कम लगता है बनाने में, उल्टा भी प्रोसीजर होता है। तो रिवर्स करेक्टर का वॉइस यही है, मोस्ट इनफेमस भी यही आपको मिलेगा। अब ओवन मैरेडिथ, ठीक है जी, चाय गर्म कहाँ की थी, ओवन से अब और क्या ही रिलेट करोगे आप, ओवन में जो है आपने चाय गर्म करनी है ना, तो ये आ जाएगा आपके पास ओवन मैरेडिथ। एज रिड्यूस हो गई है 21 से 19 साल। पूछते हैं क्वेश्चन आपसे कि किसने टाइम पीरियड जो है वो मतलब सिविल सर्विस में जो पेपर देने की एज है वो कम की थी, ठीक है, तो वो कम किसने की थी, लिटन ने ही कम की थी। तो या फिर आप इसको ऐसे याद कर लो कि जो लिटन है, लिटन से लिटल हो जाएगा कि अभी जो है 21 से 19 साल, ठीक है, तो एज को जो है वो लिटल कर दिया गया था कि छोटे-छोटे बच्चे भी पेपर दे सकते हैं, तो लिटल से आप याद कर सकते हैं। Arms act 78, vernacular press act 78, very important. कहाँ रखे थे आपने सैशेज, अटैची, अटैची से स्ट्रेची। तो बस यही इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं और ये सारे पॉइंट्स आपने याद रखने हैं लिटन के टाइम पीरियड पे। तो यहाँ।